दोस्तों, अगर आपको ये हिंट्स पता ना चले तो आप बहुत पछताओगे और shadishuda aurat चली जाएगी किसी और के साथ। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे इशारों के बारे में बताऊंगा जो कि shadishuda औरतें देती है उन मर्दों को या उन लड़कों को जिन्हें वो चाहने लगती है या पसंद करने लगती है। जिन मर्दों को ये इशारे समझ में आ जाता है वो मज़े लूटते रहते हैं, और जो इन इशारों को समझ नहीं पाता या जिन जो इन इशारों को सिर्फ टाइम पास समझता है वो बाद में बहुत पछताता है और अपनी किस्मत को कोसता है। दोस्तों, एक बात हमेशा ध्यान में रखना, कोई भी shadishuda aurat, कोई भी भाभी किसी भी कारण से या किसी बिना कारण से आपसे ज़्यादा घुल मिल रही है या फिर आपके साथ ज़्यादा फ्रेंडली बिहेव कर रही है तो समझिए वो औरत या वो भाभी आपको इशारे दे रही है या फिर चांस दे रही है कि आप उसे पटा लो। अब ये आप पर डिपेंड करता है कि आप उन इशारों को समझकर मौके को हाथ से जाने देते हो या फिर मौके पर बल्ला घुमा के चौका मार देते हो। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में बताते हैं कि अगर shadishuda aurat आपको पसंद करती है या फिर आपसे प्यार करने लगती है तो क्या इशारे देती है। नंबर एक, आपको अनदेखा करना। दोस्तों, कई बार हम सोचते हैं कि कोई औरत अगर हमें पसंद करती है तो हमें आकर बता क्यों नहीं देती, हम मना थोड़ी करते थे। लेकिन दोस्तों, ऐसा बहुत ही कम होता है। औरतें तब तक आपको आकर खुद नहीं बोलती जब तक कि वो पूरी तरह से कंफर्टेबल ना हो जाए या उन्हें किसी का डर ना रहे। लेकिन ऐसा बहुत कम ही होता है। औरतों को अपनी इज्जत बहुत प्यारी होती है और वो खुद को किसी के नज़रों के सामने गिराना नहीं चाहती, इसलिए वो खुद आकर नहीं कहती है कि मैं तुम्हें पसंद करती हूँ। लेकिन वो इस बात को छुपा भी नहीं सकती है, इसलिए वो आपको इशारों में समझाने की कोशिश करती है। लेकिन कुछ महान लोग ऐसे भी होते हैं जो उन्हें अपना भ्रम समझ लेते हैं। दोस्तों, अगर कोई औरत आपको बार-बार देखे जा रही है लेकिन आपको देखते ही वो अपनी नज़रें हटा लेती है, मतलब वो आपको अपनी नज़रों नज़रों से कुछ कहने की कोशिश कर रही है और ऐसा बार-बार होने लगे तो समझिए कि शादी, shadishuda aurat आपको चाहती है कि आप अपनी तरफ से कुछ करें। वो चाहती है कि आप आगे बढ़कर उनसे बात करें, आप उनका हिम्मत, आप थोड़ा सा हिम्मत दिखाएं। नंबर दो, शर्माना। दोस्तों, वैसे तो औरतों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन उन्हें देख रहा है या कौन नहीं देख रहा है या फिर कौन उन्हें कैसे देख रहा है, इन बातों पर वे कभी ध्यान ही नहीं देती। तो दोस्तों, अगर औरत आपको देखकर शर्माती है या फिर आपको देखकर उनको अल, उनके अल्फाज गले में लटक जा अटक जाते हैं, या फिर आप अगर बाजू से गुजर रहे हो तो उनकी आवाज़ ज़रूरत से ज़्यादा बढ़कर आपके कानों तक पहुँचे, या फिर वो आपको देखकर शर्म से चेहरे को नीचे झुका ले और चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराए, तो समझ जाइए कि औरत आपको बहुत पसंद करने लगी है। क्योंकि shadishuda aurat किसी भी तरह किसी भी राह चलते लड़के से कभी नहीं शर्माती और ना कभी नज़रें झुकाकर स्माइल करती है। पर अगर आपको देखकर उन्हें कुछ फील होता है तो फिर आपको आगे बढ़कर शुरुआत करनी चाहिए। नंबर तीन, अंडरस्टैंडिंग। दोस्तों, आपने कभी गौर किया है कि हम दोस्ती किन लोगों से करते हैं? उन्हीं लोगों से जिनकी अंडरस्टैंडिंग बिल्कुल हमारे जैसी हो, जिन्हें हम समझ सके या जो हमें समझ सके। दोस्तों, बिल्कुल ऐसा ही shadishuda aurat भी सोचती है। शादी के बाद किसी भी shadishuda aurat की ज़िंदगी घर तक ही सीमित रह जाती है। उनके दिमाग में बहुत सी बातें होती है जो वो कहने के लिए बेताब होती है, लेकिन उन्हें कोई समझने वाला या उन्हें कोई सुनने वाला नहीं होता। उनके पति के पास टाइम नहीं होता। और अगर कोई shadishuda aurat आपसे बात कर रही है और बातों बातों में आपको ये जताना चाहती है कि उसकी सोच और आपकी सोच एक जैसी है, या कभी आपको अगर बातों बातों में ये कहे कि आपके जैसा उन्हें कोई दूसरा समझ नहीं सकता, तो उनकी हर एक बात आपको बताती है, तो समझिए औरत आपको दिल दे बैठी है। नंबर चार, जलन होना और टच करना। दोस्तों, गौर करना, कभी भी आप किसी लड़की से या किसी औरत से बात कर रहे हो तो वो आपसे एक निश्चित दूरी बनाकर ही रखती है। इस डिस्टेंस को औरत बहुत ज़्यादा मेंटेन करके रखती है। लेकिन अगर कोई औरत या लड़की जो आपको चाहती होगी या फिर आपको पसंद करती होगी तो उसके लिए ये दूरी कोई मायने नहीं रखती। वो हमेशा आपके जितना हो सके उतना पास होकर बात करेगी। बात करते करते आपको छुएगी, आपके हाथ को पकड़ेगी, कभी-कभी आपके कंधे को छुएगी, उन पर हाथ रखेगी। दोस्तों, ये बहुत बड़ा और साफ इशारा है कि वो आपको पसंद करती है। दूसरी बात, वैसे तो किसी shadishuda aurat को कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता कि कौन सा लड़का किस लड़की से बात कर रहा है, लेकिन जब भी आप किसी दूसरी लड़की से या औरत से बात कर रहे हो और वो जले, इस बात पर नाराज़ हो जाए, तो इसे बड़ा इशारा, इससे बड़ा इशारा तो कोई हो ही नहीं सकता कि वो आपको पसंद करती है। क्योंकि किसी को सहन ही नहीं होता कि जिसे हम चाहे अगर उसे कोई और भी चाहे तो। इसलिए उस औरत की फीलिंग्स को समझिए। नंबर पाँच, आपको बार बार देखना, अगर कोई औरत आपको बार बार देखती है, हर टाइम आपको ही देखे जा रही है, तो आपको ज़रा भी सोचने की ज़रूरत नहीं है कि वो हाँ कहेगी या ना। दोस्तों, जब कोई भी औरत किसी को हद से ज़्यादा देखती है तो मतलब आपसे ज़रूर कुछ चाहती है। तो अगर यह इशारे कोई औरत आपको दे रही है तो आप जाकर उनसे बात करिए, बात स्टार्टिंग करिए। और अगर आपने एक दो बार बात स्टार्टिंग कर ली तो वो फिर सामने से आकर वो खुद बात से बात करेगी।